हजारों की संख्या में रात भर छात्र एक आवाज में नारा दे रहे थे कि ना बटेंगे ना हटेंगे। प्रदेश के prayagraj में यूपी लोक सेवा आयोग के ठीक बाहर का ये नजारा कुछ ऐसा था कि मानो कोई बड़ा आंदोलन छिड़ गया है और सुबह होते होते छात्रों की संख्या और आक्रोश दोनों बढ़ गया है। पुलिस को हालात काबू में करने के लिए लाठीचार्ज तक करना पड़ा है। ये तस्वीरें हैं UPPSC के निर्णय पर हुए बवाल के चलते गरमाई सियासत के बीच प्रतियोगी छात्रों के प्रदर्शन की। छात्रों का दो टूक कहना है कि जब तक दो दिन परीक्षा कराने और नॉर्मलाइजेशन निरस्त करने का नोटिस जारी नहीं किया जाएगा तब तक छात्र धरना स्थल से हटने वाले नहीं हैं। आखिर इस प्रदर्शन की चिंगारी कहां से उठी? छात्रों के इस प्रदर्शन में अब आगे क्या, राजनीतिक दलों की इस पर क्या प्रतिक्रिया है, बताते हैं सब कुछ आपको इस वीडियो में। नमस्कार, आप देख रहे हैं लोकमत हिंदी, मैं हूं आपके साथ मेघना सचदेवा। पहले जरा इन छात्रों की मांगों को हम समझते हैं। दरअसल UPPSC आयोग ने पीसीएस की प्री परीक्षा सात और आठ जबकि ro aro की परीक्षा बाईस और तेईस दिसंबर को रखी है। दोनों परीक्षाएं दो दिन में होंगी। आयोग ने पहली बार नॉर्मलाइजेशन यानी नॉर्मलाइज्ड स्कोर की प्रक्रिया लागू की है। छात्र इसका विरोध कर रहे हैं। उनकी ये मांग है कि एक तो परीक्षा एक ही दिन कराई जाए और दूसरी नॉर्मलाइजेशन की प्रक्रिया निरस्त की जाए। इन्हीं मांगों को लेकर ग्यारह नवंबर दो हज़ार चौबीस को विरोध की चिंगारी तब उठी जब छात्रों का एक बड़ा समूह prayagraj स्थित UPPSC के कार्यालय के बाहर जमा हो गया। छात्रों ने हाथों में पोस्टर और बैनर लेकर अपनी मांगों को रखा और विरोध जाहिर किया। नारेबाजी भी की गई। सुबह होते ही छात्रों ने बैरिकेड्स को तोड़कर आयोग के गेट नंबर दो तक पहुंचने की कोशिश भी की है। विरोध में शामिल छात्र यूपी के अलग-अलग जिलों से आए थे। इनमें लखनऊ, कानपुर, आगरा और दिल्ली के छात्र भी शामिल हैं। जैसे जैसे दिन चढ़ा प्रदर्शन और तेज हो गया था। रात होते होते छात्रों ने मोबाइल की लाइट जलाकर और खाली प्लास्टिक की बोतलें पीटकर अपना विरोध जाहिर किया। छात्रों ने यह कहा कि जब तक आयोग से उन्हें लिखित आश्वासन नहीं मिलेगा तब तक ये विरोध यूं ही चलता रहेगा।
सड़क और डिवाइडर पर बैठकर छात्र छात्राएं अपनी मांगों को लेकर डटे रहे. आंदोलन पर काबू पाने के लिए रात में तो स्ट्रीट लाइट भी काट दी गई थी. इसके बावजूद बड़ी संख्या में और छात्र वहां पहुंच गए हैं. मौके पर अफरा तफरी का माहौल है. हालात को संभालने के लिए लाठीचार्ज हालात को संभालने के लिए लाठीचार्ज भी किया गया, ऐसी खबरें भी सामने आई. आयोग के करीब पाँच सौ मीटर पहले ही पुलिस ने बैरिकेडिंग भी कर दी थी, लेकिन छात्र अब भी धरने पर अड़े हुए हैं और नजारा कुछ ऐसा है कि हजारों की संख्या में छात्र वहां पर अपनी मांगों को लेकर डटे हुए हैं. पुलिस प्रशासन उन्हें लगातार संभालने की कोशिश कर रहा है, लेकिन छात्रों की संख्या कम नहीं बल्कि बढ़ रही है. जाहिर तौर पर इस मामले पर सियासत भी गरमाई है, जहां आयोग ने तो कह दिया है कि छात्रों को बरगलाया जा रहा है, तो समाजवादी पार्टी प्रमुख अखिलेश यादव ने साफ तौर पर कहा है U P P S C में धांधली रोकने के लिए अभ्यर्थियों ने मांग बुलंद की तो भ्रष्ट भाजपा सरकार हिंसक हो उठी. वहीं अब छात्रों की इन मांगों और प्रदर्शन पर यू पी लोक सेवा आयोग ने भी एक लेटेस्ट बयान जारी किया है. बयान के मुताबिक परीक्षाओं की शुद्धता और छात्रों के भविष्य को संरक्षित करने के उद्देश्य से परीक्षाएं केवल उन केंद्रों पर कराई जा रही हैं जहां पर गड़बड़ी की कोई संभावना नहीं है. बयान में कहा गया, पूर्व में दूरदराज के परीक्षा केंद्रों में कई प्रकार की गड़बड़ियां मिली हैं, जिसके योग्य छात्रों के भविष्य खराब हो रहे हैं. इसे खत्म करने के लिए और संपूर्ण परीक्षा मेरिट के आधार पर संपन्न कराने के लिए इन केंद्रों को हटाया गया है. अभ्यर्थियों को परीक्षा देने दूर ना जाना पड़े, इसकी व्यवस्था भी सुनिश्चित की गई है. बयान में यह भी कहा गया, कुछ अराजक तत्वों, अवैध कोचिंग संस्थानों और नकल माफियाओं द्वारा प्रतियोगी छात्रों को भ्रामक जानकारी देकर उन्हें बरगलाने की कोशिश की जा रही है. छात्रों को इस तरह की सूचनाओं से सावधान रहना चाहिए. हालांकि छात्रों ने तो साफ कह दिया है कि जब तक दो दिन परीक्षा कराने और नॉर्मलाइजेशन निरस्त करने का नोटिस जारी नहीं किया जाएगा, उन्हें लिखित में आश्वासन नहीं मिलेगा, तब तक ये छात्र धरना स्थल से हटने वाले नहीं हैं. फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही.